हलो दियार आज का वीडियो कम्मिनिटी पोस्ट से रिलाइटेट है जो की पार्ट 7 है आएए इसमें कुछ कम्मिनिटी पोस्ट को देखते हैं और उनका हिंदी मिनें जामते हैं तो पहली पोस्ट है पोस्ट नम्र 606 यहाँ पर बताया गया है नो कैप इसी को बोला जाता है अगर कोई यूड बोल रहा है तो उस टाइम पे आप बोल सकते हैं आज की दूसरी पोस्ट है पोस्ट नम्मर 607 इसमें दिया गया है you got this इसी को बोल सकते हो आप you can do this माली जी कोई काम है आप बोलना चाहते हैं कि आप इसे कर सकते हैं तो उस situation में बोल सकते हैं you got this या फिर आप बोल सकते हैं you can do this आज की तीसरी पोस्ट है 608 इसमें बताया गया है I have to go इसको आप बोल सकते हैं I have to leave तो यहाँ पर leave का मतलब होगा go माली जी आपको कहीं पर जाना पड़ता है या जाना होता है किसी काम की वज़े से तो आप बोल सकते हैं I have to go या फिर आप बोल सकते हैं I have to leave आज की चोथे नमर की पोस्ट है पोस्ट नमर 611 इसमें दिया है call the cops इसी को आप बोल सकते हैं call the police दोनों का मतलब होता है जब भी हमें police को बुलाना होता है या police को call करना होता है तो उस case में आप बोल सकते हो call the cops या फिर आप बोल सकते हैं call the police आज की पाच्वे नमर की पोस्ट है 612 इसमें दिया है Sam here इसी को आप बोल सकते है me too आप किस situation में use करना ही मा लीजे आपने कहा मुझे ice cream पसंद है और सामने वाले व्यक्ति को भी ice cream पसंद है तो सामने वाले व्यक्ति बोल सकता है Sam here या फिर वो बोल सकता है me too मतलब मुझे भी ice cream पसंद है आज की 6 नमर की पोस्ट है पोस्ट नमर 613 जो कि last post हैं इसमें दिया है I'm pooped इसी को आप बुल सकते हैं I'm exhausted या फिर आप बुल सकते हैं I'm very tired जब भी आप किसी काम को करने के बाद बहुत ज़्यादा थख जाते हो तो उस situation में आप तीनों sentence में से किसी भी एक sentence का use कर सकते हो और बुल सकते हो यार मैं बहुत थख गया हू That means I'm pooped, I'm exhausted, I'm very tired अगर आपको इस टाइप की post अच्छी लगती है तो आप ली क्लासेस के community टेप पर जाकर सुबा आट बजी रोजाना एक नई post का लाव उठा सकते हो साथ ही अगर आपको 600 post एक साथ चाहिए तो आप Instagram पर यानि Insta पर ली क्लासेस को follow कर सकते हो और सभी post का आनद उठा सकते हो I hope कि इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा Thank you for watching and see you next time